उत्रपर्देश के हर्दोय के हरपालपूर में पेड से अनार तोटने को लेकर हुए विवात में जमकर लाठी डंडा इट पत्थर और गोली चल गई इस घटना में दोनों पक्षों के दो लोग खायल हो गई जिने इलाज के लिए जीला अस्पताल में भेज दिया गया है जहां से उन्हें गंभीर हालत में लखनव रैफर कर दिया गया है मामले की सुचना पाकर मोखे पर पहुँशी पुलिस ने लाइसेंसी बंदूख बरामत कर ली है हरपाल पूर ठाना इलाके के करनपूर गाउं में पेड से अनार तोड़ने को लेकर दो पक्षों में जमकर बवाल हो गया इसके बाद वहां लाठी डंडे इट पत्तर चलने के साथ साथ गोली चल गई इसमें एक पक्ष के 32 वर्षे इसलाम पुत्र इबराहिम दूसरे इसलाम पुत्र अजमल घायल हो गए जिने आनन्फानन में जीला अस्पताल में भरती करवाया जहां से उन्हें लखनव के लिए रैफर कर दिया गया है सीओ राकेश वर्षिस्ट ने बताया कि मोके पर पहुंशी पूलिस ने एक लाइसेंसी बंदूक बरामत कर ली है हर दोई से समाधाता शाही देली की रिपॉर्ट थाना अरपालपूर छेतर में ग्राउं करनपूर मतनी पड़ता है जहां अब एक अनार के पेड़ पर अनार कोड़ने को थोड़ा बहुती बाद हो गया था परसमें मनमुटा हो गया था जिसमें एक व्यक्ति ने फैर किया इसने फार किया उसको अरेस्ट किया गया है प्रूती गार्डन अजे बीडी बैंकेट्स एंटरप्राइज